छोटे से गाव में एक युवक रहता था, जिसका नाम विजय था। विजय बचपन से ही भूतों और पिशाचों की कहानी सुनने का शौकीन रहा है। उसे रातों के समय आकाश में चमकते हुए तारों के बीच बड़ी-बड़ी कहानियां सुनने का शौक रहता था। एक दिन विजय अपने दोस्तों के साथ गाव के पुराने महल में गया, जहां एक पुरानी मंदिर की गुफा पर बसा भूत रहता था। सभी लोग उससे डरते थे, लेकिन विजय बिलकुल नहीं। वह भूत की कहानी सुनने के लिए बहुत उतसाहित रहता था। बेचारा भूत को अकेले रहने की वजह से अब तक वह अधूरी कहानी सुनाने का मौका खो चुका था। जब विजय ने अपनी इच्छा व्यक्त किया कि मैं आपको कहानी सुनाऊंगा, भूत ने इस बात को सुनकर आहत हो गया, उसने विजय के पास आकर बात की। भूत के चहरे पर दुख और अशान्ती की जलक थी। विजय ने उसे प्रश्न किया, तुम्हारी कहानी क्या है? भूत ने आहत होकर बताया, मैं एक व्यापारी था, जो इसी गाव में रहता था, मेरे पास एक सुखी और सम्रिद्ध जीवन था, लिकिन एक दिन मेरी मृत् दिर में बंध हो गया, तब से मैं यहां फंसा हुआ हूँ, मेरी आत्मा चैन से नहीं जा रही है? विजय ने उसे पूछा, तुम्हें इसके आगे क्या चाहिए? भूत ने आवाज में गम के साथ कहा, मुझे शान्ती और मोक्ष की तलाश है, मेरे द्वारा किये गए पाप के कारण मेरी आत्मा आत्महत्या के रूप में फंसी हुई है, मुझे किसी प्रकार से उन पापों का प्रयाश करना होगा, जो मुझे जीवित लोटा सके और मुझे शान्ती प्रदान कर सके, विजय की रूह में एक जोती जली और उसने वादा किया, मैं तुम्हारी मदद क करके तुम्हारी इस मुक्ति के लिए संघर्ष करूँगा, भूत की आँखों में आशा की किरण दिखाई दिया, वह संतुष्ट हुआ, ये एक नई शुरुआत थी, एक भूत और एक युवा योद्धा की यात्रा, जो पापों को हराने के लिए अपनी शक्तियों का उप होंगे, लेकिन वे अपने साथी बने हुए थे और संघठित रूप से आगे बढ़ने के लिए तयार थे, उनकी पहली मंजिल एक खतरनाक जगह था, जहां प्रेतों की भीड सामने आई, भूतों के राजा ने उन्हें रोकने की कोशिश की, लेकिन विजय की धैरे और वीर इक्षाओं से गुजरना पड़ा, वे भयानक राक्षसों, विपरीत प्रेतों और अद्भुत मायावियों से लड़ने के लिए तयार रहते थे, प्रत्य एक चरण पर उनकी आत्मा और शरीर में ताकत बढ़ी और उनका संघर्ष अब पहले से भी ज्याद गहरा हो गया थ अंततह, लड़ाई को लड़ते हुए विजय और भूत ने एक विशाल प्राचीन मंदिर तक पहुँचा, इस मंदिर में एक अत्यंत शक्तिशाली देवी थी, जिसकी कृपा से प्राणी आत्माय मुक्त होती थी, विजय और भूत ने उस देवी की आराधना की और उनकी नेहनत और विश्वास से अंततह उन्हें मुक्ति प्रदान हो गई, भूत की आत्मा शांत हो गई और विजय ने अपना वचन पूरा कर दिया, वह अब एक खुशहाल और शांति पूर्ण जीवन जीने लगा, विजय ने यह समझा कि भूतों से डरने की जरूरत नहीं है, बलकि हमने उनकी बातों को समझना चाहिए कि वह हमसे कहना क्या चाह रहा है। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमारे कर्मों का प्रभाव हमारी मृत्यू के बाद भी जारी रहता है। हमें सत्य, न्याय और धर्म का पालन करना चाहिए, ताकि हमारी आत्मा शान्ति प्राप्त कर सके. ये हमें याद दिलाती है कि भूतों या पिशाचों की कहानियां हमें सिर्फ मनोरंजन के लिए नहीं होती हैं, बलकि हमारी आत्मा को संदेश देती हैं.